तो आदाब नुश्कार गूडी इनिंग सस्याकाल एक बार फिर आप तमाम नों का स्वागत है क्राइम तक की कहानी के इस एपिसोड में उमीद पूरी फैमिली अच्छी होगी हरोजाना वही क्रोना के केसिस का मीटर जिस तेजी से भाग रहा है और हम सब की नजर भी बस इसी के उपर है पूरी दुनिया शायर इस वक्त एक ही जो शब्द इसके सबसादा नाम लिये जा रहे है वो है क्रोना और आज एक मिलियन दस लाख जो इसके इंफेक्टेड लोग है यह आकड़ा पार कर चुका है एक मिलियन करीब साले बलके साड़े दस लाख हो चुका है पूरी दुनिया में जो क्रोना के पॉजिटिव पाए गए है फिफ्टी फॉर थाउजन चवण हजार के आसपास मौत हो चुकी है और एक अच्छी बात ये भी है कि लगबग सब दो लाग लोग ठीक पी हुए है लेकिन बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पर हाला ठीक नहीं है खासतोर पर इसमें अमरिका है और अमरिका में बहुत तेजी से बढ़ रहा है अभी तक एक इटली के नाम पे एक रिकॉर्ड था सबस्यादा एक दिन में मौत होने का अमरिका में और इसके साथ ही अमरिका में फीगर जो है वो करीब 6,000 पार कर गया है जहां तक हम भारत की बात करें इंडिया की तो करीब 2,000 से उपर भी केसे से हमारे 56 नित है मौत और एक सुकून की बात यह है कि यह जो तबलीगी जमात के जो केसे आये पिछले तीन दिनों में अल इस तरीके से करोना फैल नीडा है और इसकी शायद सबसे बड़ी वज़ा जो है वो लॉक्टाउन है और लोगों का भी जादा तर कुछ एका दुख्य ऐसे होते हैं हर जगा पे जो पालन नहीं करते लेकिन एक बड़ी तादा भारत की आबादी की वो इसको मान रही है और शायद ये वज़ा है कि सोशल डिस्टेंसिंग की वज़ा से कई चीज़ें अभी तक कंट्रोल में हैं और सोर्स पता है कि कौन जो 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 एफेक्टेट है पॉजिटिव है वो उसको कहा से आया वो करिंकिन से मिला तेन चीज़ों की वज़ा से दो सवाल है कि ये कि अमरीका जैसे देश में क्रोणा इतना जादा क्यों मौत इतनी तेजी से क्यों और या आकला कहां जाकर रुगेगा क्या किया ऐसा अमरीका ने क्या गलती की जिसकी वज़ा से अमरीका इटली के जैसे बरबादी देल रहा है दूसरा ये कि चीन पे सब एखाम लगा रहे हैं कि चीन ने इसको शुड़वात में छुपाया और काफी एहम वक्त गवाया जिसके वज़ा से आज लगपक पूरी दुनिया इसकी चपेट में इंग्लेंड के सौथेंटन युनिवर्सिटी की एक रिपोर्ट आई है इन्होंने अपने वेबसाइट पर लाया था इंग्लेंड के सौथेंटन युनिवर्सिटी ये रिपोर्ट बड़ा चौकाने वाला भी है बड़ा डराने वाला भी है और ये सब कुछ मतलब ये जानने वाली चीज है इसलिए मैंने का कि चीन के उपर इल्जाम लग रहा है कि चीन ने इसको छुपाया पूरा इस पे इस रिपोर्ट में पूरा रिसर्च है और बड़े सही तरीके से इसको स्टडी किया गया और जो रिपोर्ट सामने आई वो दोनों चीजे है पहली चीज यह है यह हम सब को पता है कि दिसंबर 2019 में क्रोना पहली बार आया चीन में सामने लेकिन जो क्रोना का पहला ओफिशल स्टेट्मेंट आया चीन की तरफ से किया हमारे हैं जो मौत हुई है इसकी वजह क्रोना है और यह कंफर्म हो गया है वो 20 जनवरी को आया था यह याद रखेगा 16-17 दिसंबर को पहली बार क्रोना के पेशन्ट आने शुरू हुए वोहान में लेकिन चीन ने 16-17 दिसंबर से लेकर 19 जनवरी तक इसको छुपा कर रखा मतलब करीब साड़े तीन हफ़ते बलके चार हफ़ते और 20 जनवरी को पहली बार इसका खुलासा किया अब सवाल यह है कि चीन ने अगर यह दिसंबर में इसका खुलासा करता तो क्या होता अगर दुनिया को पता चल जाता क्या दुनिया में आज यह चीज़ें होती और दूसरा सवाल यह कि अगर चीन 20 जनवरी को भी इसको छुपा जाता और एक दू हफ़ता और ले लेता तो क्या होता यह पूरी स्टड़ी है और मुझे लगा कि आप सब को जानना चाहिए स्टड़ी यह कहती है कि अगर चीन ने एक हफ़ते पहले यह बता दिया होता मतलब यह याद रखेगा कि 20 जनवरी को बताया था चीन ने दुनिया को करोना वायरिस की सचाई इससे पहले च्छनचन के खबरा थी लेकि अफिशल चीन ने 20 जनवरी को किया इसका मतलब है कि अगर उसने 13 जनवरी तक यह खुलासा कर देता और बता देता कि हाँ यह करोना वायरिस है और यह फैल रहा है वहान में तो क्या होता अगर चीन एक हफ़ता पहले यानि 20 से एक हफ़ता पहले 13 जनवरी को ये चीज बता देता करोना वारे में तो कहते हैं इस रिसर्च के हिसाब से कि 66% करोना के केसिस कम हो जाते पूरी दुनिया में जो आज है सिर्फ एक हफ़ता साथ दिन का सरी होता है कि 66% केस दुनिया के जो देशों में है वो नहीं हो पाते दूसरा था कि अगर वो दो हफ़ते पहले इसको बता देता तो क्या होता 20 जनवरी को पहली बार बताया तो दूसरा दो हफ़ते का मतलब हो गया 14 दिन मतलब 6 जनवरी अगर चीन ने 6 जनवरी को है ये दुनिया को सचस्च बता दिया होता कि वोहान करोना के चपेट में है तो स्टड़ी कहती है कि अगर ये 6 जनवरी तक ये बार दुनिया को पता चल जाती तो पूरी दुनिया में 86 परसंट करोना के केसिस नहीं होते 86 परसंट 86 फीसदी कम होते तीसरी चीज़ ये है कि अगर चीन ने 3 हफ़ते पहले सचसच बता दिया होता दुनिया को 3 हफ़ते का मतलब ये है कि 30, 29, 30 दिसंबर 31 दिसंबर तक क्योंकि तब तक 15 दिन हो गयते है 16 दिसंबर को ये मरीज़ा ने शुरू है थे वहान में तो क्या होता 3 हफ़ता पहले बताता 20 जनवरी को जो बताया है 20 जनवरी से 3 हफ़ता पहले 21 दिन पहले 31 दिसंबर को अगर चीन ने सच बता दिया होता दुनिया को बिना डरे हुए कि उसके देश में एक वहान नाम वहान की शहर में एक क्रोना नाम का वायरिस आ गया है अननोन जिसकी वह ऐसे लोग मर रहे है तो इसका असर यह होता है कि 95 परसेंट जो केसेज हैं दुनिया वो होते नहीं 5 फीसदी सिर्फ होता और सबसे बड़ी बात यह है कि अगर तीन हफ़ते पहले बता देता चीन या दो हफ़ते पहले बता देता तो डबलू एचो को इसको महामारी भी गोशित करने की जरूरत ही नहीं पड़ती क्योंकि ये 5 परसेंट पर रहता या फिर 15 परसेंट में रहता लेकिन चीन की इस तीन हफ़ते की देरी ने आज दुनिया के 190 देशों से ज़्यादा देश में इसको पहुंचा दिया साड़े 10 लाख लोग से अफेक्टेड हैं 54 लोग अब तक मर चुके हैं बाकी अभी कितने एफेक्टेड होंगे जिस तेजी से बढ़ा है 26,000 केस एक दिल में अकेले यूएस में आ गए हैं तो आगे क्या होगा इतो अल्ला जाने लेकिन ये तीन हफ़ते की देरी बड़ी भाली बढ़ गए अब इसका एक दूसरा पहलू है कि 20 जनवरी को चलो चीन ने बता दिया सच्चाई बता दी कि क्रोना वाइरस है मान लिजए कि 20 जनवरी को भी चीन छुपा लेता और नहीं बताता यानि कि वाइरस आने के अब एक महीना चार हफता होने वाला है तो क्या होता है अब ये इस स्टडी में ये कहा गया है कि अगर चीन ने इसकी जानकारी डेबलू एचो को पहले दी होती मतलब जो उसने 20 जनवरी को दी है और मान लिजए कि ये 27 जनवरी को देता हो एक हफते बाद तो अभी जो इस दुनिया में हम क्रोना को देख रहे हैं ये इस वक्त आज के सिनेरियो में इससे तीन गुना जादा होता मतलब आभी ये साड़े दस लाग मैंने अफेक्टेट केस बताया है तो आप इसको तीन गुना कर लिजए तो लगपक टेतिस चौतिस लाग हो जाता है दो हफ़ते और देरी की होती है जिसे 27 जनवरी में एक हफ़ता और आप लगा लिजए कि 27 जनवरी के बाद एक फरवरी फर्स फीक में ये अगर बताता तो ये तीन गुना साथ गुना हो चुका होता मतलब अभी जो दस लाग हैं 70 लाग पार कर चुका होता है जो केस हैं जो इसके पॉजिटिव पाये गए है सबसे खतरनाक सवाल ये है कि अगर तीन हफ़ता देर कर देता यजिस उसने तीन हफ़ता देरी से बताया और ये अभी भी नहीं बताता और तीन हफ़ते और देर कर देता और ये फरवरी के दूसरे हफ़ते में खुलासा करता थी कि हाँ ये करोना वाइरिस है और ये ऐसे से फैला है तो क्या होता इस्टडी कहती है तब जो देश में इस वक पूरी दुनिया में करोना है ये अपने से 18 टाइम जादा गुना जादा होता और शायद दुनिया में इनसानों के लगभग नामों निशान तक पे सवाल जाता और दुनिया एक लाशों का धेर बन जाती तीन हफ़ता और देरी करता तो ये स्टड़ी कहती है कि तीन हफ़ता देर किया चीन ने तो क्या फरक हुआ और तीन हफ़ता और चुपा लेता तो क्या होता तो तीन हफ़ता और चुपाने का जो तस्वीर हो और भ्यानक है तो अब यहां पे एक सवाल उटता है कि हम इलजान तो चीन पे लगा रहे हैं कि आपने देरी की सर चुपाया लेकिन यह तीन हफ़ता और चुपा लेता और लेकिन इसने खुलासा कर दिया तो चीन पे घुसा करें या चीन को थैंक्यू बोले कि चलो तीन हफ़ता चुपाया लेकिन तीन हफ़ता पहले बता भी दिया तुमने वरना पता नहीं आज दुनिया में क्या हाल होता तो ये एक चीज आई सामने नमबर दो पूरी दुनिया वैक्सीन बनाने में लगी है, दुनिया के सारे वग्यानिक उसमें लगे हुए हैं, अब सारी चीजें हुई ही कि वैक्सीन अलग अलग टेस्ट पी हो रहे हैं, अलग अलग लेवल पे हो रहे हैं, सक्सेस्फिली अभी तक इसका कहीं किसी ने इलान नहीं किय बट जादा तर डॉक्टरों ने जो वैक्सीन बना रहे हैं अलग अलग इसके एफिक्टेट मजीज को देखने होने से एक चीज सामने आए कि अगर वो पहला शक्स जिसको करोना का इंफेक्शन जिसमें पाया गया वो मिल जाए तो उस वैक्सीन बनाने में बड़ी मदद मिलेगी क्योंकि वो एक केस स्टड़ी है कि वो पहला कौन कैसे तो अब इसके लिए तलाश शुरू ही चीन की मदद मांगीगी काफी तलाश के और रिकॉर्ड निकालने के बाद क्योंकि ये था कि अलग-अलग आरत है इसमें पहला कौन था तो वोहान के उसी सीफूड मार्केट की एक लेडी मिली है उसका नाम जैई है पूरा नाम जैई हुईंग्यांग शायद तो उस लेडी के बारे में पता चला कि ये पहली एक लिए थी वहीं सीफूड मार्केट में वो शौप है उसका वो बेजती है और सीफूड मार्केट से ही थोड़ी दूर पर वो किराया के घर में रहती है तो वो दिसंबर के सेकंड वीक में उसको बुखार और कोल्ड हुआ वो पहले क्लिनिक गई क्लिनिक वालों ने दवा दिया लेकिन ठीक नहीं हुआ फिर वो वहां के हॉस्पिटल गई वहाँ पे भी देखा ठीक नहीं फिर वो उस हॉस्पिटल में गई जहां पे डॉक्टर ली काम करते थे जो इस पूरे मामले का जिन्द ने पहले बार खुलासा किया तो डॉक्टर ली ने जब देखा तो डॉक्टर ली ने उससे कुछ दवाए दिया और फिर उससे कहा था कि तब तक डॉक्टर ली को भी मालूम था कि इसके बाद इतनी पेशेंट आएंगे वो पहली थी तो डॉक्टर ली को भी कुछ समझ में उस वक्त नहीं आए इसके बाद अलग-अलग साथ लोग आए तब उन सब के लक्षा देखने के बाद डॉक्टर ली को डाउट हुआ लेकिन इस दौरान में ये लेडी जो बीमार थी जो गई थी करीब 15-16 दिन के बाद ठीक हो गई और वाद भी ठीक है जो पहली थी उसको नंबर दिया गया पेशन नंबर 0 मतलब वहीं से शुरुआ थी तो वो लेडी ठीक हो गई और पता चला कि ये पहली केस तो जो वग्यानिक जो वैक्सीन सब में लगे हुए पर चीन की मदद से उस लेडी के केस को स्टीं कर रे है इसको क्या होआ था कैसे होआ था हो सकता उससे वैक्सीन मिलाने ममद मिले अब उस लेडी के साथ साथ तमाम वग्यानिक इस बात की भी कोशिश कर जह थे कि जो पहला डॉक्टर था इसने सीज को खो जा, डॉक्टर ली, तो उन्होंने भी काफी रिपोर्ट तयार की थी, अलग-अलग सारे लोगों के लक्षन पर, तो डॉक्टर ली की जो रिपोर्ट है, अलग के डॉक्टर ली भी इस क्रोना के मरीजों का इलाज करते-करते हैं, उनकी मौत हो गए, फरवर पेशेंट जो है लेडी, और दूसरे डॉक्टर ली के इस रिसरच पेपर पे सारा जो उन्होंने लगभख एक सवा महीना इस पर काम किया, और फिर इसी के शिकार होकर उनकी मौत हो गई, लेकिन इसमें जो खबर आई वो ये कि जो पहली शिकार थी, इस क्रोना वाइरस की उसके अंदर जो वाइरस गया, फिर वो हस्पिटल गई ठीक हो गई, उसे कुछ नहीं हुआ, वो जिन्दा है और बिल्कुल फिट है, बाद में फिर उसका मेडिकल हुआ जब पता चला कि ये वो जिरो नंबर पेशेंट है, तो वो ठीक हो गई, तो ये तो रहा एक पहलू अब जो दूसरा मैंने आपको शुरूर में बताया था कि, आखिर अभर अमेरीका में ही सबस olmasे जादा हाकार क्यों मंछा हुआ है, क्यों अमेरीका इटली को भी पीछे छोड़ रहा है, अमेरीका में इतनी जादा इंफेक्टेद के स्क्राक हैं, क्यों वहां पेजिटीन ज time के बहुत सारे बयान आते थे उसमें कहा गया था कि अमेरिका इसके लिए पुरी तरह से तयार है और अमेरिका में ऐसा कुछ नहीं होगा और वो confident थे चीज को लेकर लेट जन्वरी जन्वरी के विलके लास्ट वीक में अमेरिका में पहला case positive पाया गया था मैं जन्वरी की बात कर रहूं और Washington में यह case positive पाया गया जब यह positive पाया गया तो वहाँ पे जो सारे experts थे medical और इन तमाम लोगों ने उन्होंने उसको seriously लिया government को suggest कि कि चुके US के citizen बहुत सारे दर उसे travel करके आया है और बाकी भी विदेशी आ रहे हैं यहाँ पे तमाम आते हैं और चीन की सारी वो वहाँ की जो एजन्सियां थी अपनी सारी वो report रख रहे थी इस कुरोना को लेकर तो यह सारी बातें सरकार के कानों तक पहुचाएगी यानि डोनल्ड ट्रम्प प्रशासन तक पहुचाएगी लेकिन उस वक्त जब यह पहला केस आया था जन्वरी के लास्ट वीक में डोनल्ड ट्रम्प administration का यह कहना था कि घबराने पैनिक होने के जरूवत नहीं है पहली लापरवाही थी दूसी लापरवाही यह हुई कि उनसे कहा गया कि ठीक है कम से कम आप बाकी चीजा ना करें टेस्ट तो करें टेस्ट किट होनी चाहिए जिसके जरीए आप लोगों को टेस्ट करेंगों कि कौन पोजिटिव है नहीं है टेस्ट किट नहीं थे कम थे क्योंकि वारिस भी नहीं था तो जोनल्ड टरंप एड्मिनिस्टेशन ने ये कहा कि जो world health organization है उसके जरीए जो guidelines है उनी guidelines के आधार पर test kits तयार होने चाहिए और उनी के जरीए ही test होगा और इसके लिए Center for Disease Control and Prevention जो एटलांटा में है यानि कि सीडियेस इसको कहा गया कि आप टेस्ट किस दीजिए पर कहा गया कि इतनी जल्दी इतने सारे टेस्ट किस नहीं आ सकते हैं तो आप इसको थोड़ा पब्लिक कर दीजिए प्राइवेट कमपनियों से और इधर उधर से भी लेनी की इजाज़त दीजाए बनाने की इजाज़त दीजाए तो यह यूएस एड्मिस्टेशन ने इसको मना कर दिया कहा कि डब्लू एचो के गाइडलान्स के खलाफ है और उन्हों ने जो इसमें बहुत सारे लीगल पहलू थे उसको देखते हुए कहा कि नहीं इसको हम प्राइवेट कमपनि सबको यह एक साथ वो स्प्रेड होना शुरू होगा जो पहला खेप भेजा सेडियस ने टेस्ट किस्ट का किट्स के लिए उसमें भी कुछ नुक्स निकल आया फॉल्टी तो वो काम ही निकला तो उसको वापस भेजा गिया इस दोरा में और वक्त निकल गिया अब यह वक् बलानी की अजादत नहीं है प्राइविट कंपनियों को दिया नहीं है 29 फरवरी को पहली मौत यूएस में क्रोना से होती है जनवरी लास्ट वीक में पहला पॉजिटिव पाया गया और 29 फेप को पहली मौत होती है जब पहली मौत होती है तो पहली बार अड्मिनिस्रेशन जागता है उसके बार यह होता है कि अब उसके साथ के तमाम जो निटवर्क सोर्सें हैं किन किन से मिला कि आम सब के चिक तो जब यह सारी चीज़े होने लगी और इसी दरान में फिर खबर आती है जो पॉजिटिव पाने की क्योंकि आप पहली बार डर हुए कि मौत हुए तो यह अकेला नहीं है इसके आगे भी कई चीज़ें होंगी तो फिर धूनना शुरू किया गया पता चला कि अब यह वाशिंग्टन के लावा नियू और नियू जर्सी कैलिफोर्निया वाशिंग्टन स्टेट मिशिगन इलियोनियस और मिडवेस्ट यहां तक यह पहुंदिय लेकिन इस इजाज़त की बीच में एक सबसे महीना जो सबसे इंपॉर्टन था वो यूएस के हाथ से निकल गया एक महीने तक उस लेवल पर उन्होंने टेस्ट ही नहीं किया जिस लेवल पर सौथ कोरिया ने किया या बागी कुछ और देशों ने किया इटली ने किया अमर जब इन्होंने फिर प्राइविट कंपनियों को दिया तब इनके पास टेस्ट किट्स जो आने शुरू हुए और जब उससे जान शुरू की गई तो यही वज़ा है कि फरवरी के बाद अचानक यूएस में एफेक्टेड लोगों की गिंती बढ़ती गई बहुत कम था पह पाए जा चुके हैं अमेरिका में 2,44,000 अमेरिका में अब तक पॉजिटिव केस पाए गए और 6,200 के करीब मौत हो चुकी है अब इसमें लिए आई यह जो सबसे बड़ी है और बुरी खबर है कि 2,44,000 जो पॉजिटिव केसे हैं उनमें से अकेले 83,000 केस सिर्फ एक शहर मे और वह है नियॉयर्क तो आठ तियाई 24 करीब करीब एक तिहाई 24,000 पूरी अमेरिका में और 83,000 नियॉयर्क में पॉजिटिव केस पाए गए और जो 6,200 अभी तक जिनकी जान गई है अकेले नियॉयर्क में 200 लोगों की जान जा चुकी है यह नियॉयर्क की कहानी है अब इ सारी चीजें धीरे-जीरे बढ़ रही है और अब टेस्ट भी हो रहा है और अभी तक लास्ट वीक तक जो इसमें डेथ रेट था मिर्तिवदर वो कम था कई और जगह के मुकाबले में अमरिका के 1.5 परसेंट था जबके 7.7 परसेंट इटली का था और स्पेइन का भी रहा है अब यहां पर दो चीज़ आद रखें कि एक अफ़ता पहले और फिर हाल में भी तोनेल टरम्प ने कहा था कि जिस तरीके से फैल रहा है स्प्रेट हो रहा है अगर हम इसको एक लाक या दो लाक के बीच मौत को रोक पाए तो बड़ी काम्याबी होगी एक देश का रास्टर परती है अगर यह कह रहा कि इतने लोग मर सकते हैं उसके जो अडवाइजर और साइंटिस्ट मिस्टर एंटोनी जो डिजीज उसके हैड है उनका भी यही कहना है अब वहां के बाकी लोग इस वक्त जो सारी चीज़ सामने है और जो केसे बढ़ रहे हैं जिस तरी क्याना है कि मिड अपरेल तक मतलब यह 15 अपरेल तक आज हम 3 अपरेल में 12 दिन बाकी है अमेरिका में 80,000 से जादा लोगों की मौत हो जाएगी इस क्रोना के क्यों क्यों क्योंकि एफेक्टेट जितने लोग हैं और जो पोजिटिव पाए गए और जिस तेजी से फिर अभी जो ट्रेन चल रहा मौत का उस हिसाब से उन्होंने 80,000 कहा है लेकिन उनका दूसरा यह कह रहा है कि जो मौडल अभी है 80,000 तो उन्होंने वो कहा है उसमें एक और भी है कि अगर इसमें कुछ उपर नीचे होता है तो वो यह बताता है और मौजूदा एफेक्टेट केस और रेट को देखते हुए कि करीब करीब टोटल अगर आंकड़े मौत की बात करें तो उनका यह है कि 38,000 से लेकर 1,62,000 तक यह आंकड़ा भी जा सकता है मतब 38,000 से लेकर 1,62,000 तक यह इस स्कूल आफ मेडिसिन का अपना है प्रेसेडेंट और जो वहां के उनके अड़्वाइ करीब धाई लाग के आज पास एफिक्टेट के जो पॉजिटिव हैं वो पहुँच चुके हैं छे हजार से आदा मौत हो चुकी है अकेले 83,000, 82,000 नियो यॉर्क में अभी तक इसके एफिक्टेट हैं तो यह सारी चीज़ें पहानक तस्वीर पेश कर रही हैं आने वाले व ज्यादा तर जो क्रिटिक हैं और एक्सपर्ट हैं उनका यह कहना है कि जो ट्रंप एड्मिस्टेशन है उसने इसको सीरियसली लेने में देर कर दिया जो वक्त रहते हैं गदम उठाने चाहिए थे लागडाउन से लेके बाकी सोशल डिसर्सिंग जैसी चीज़ें वो नहीं जायता है कि प्लेइन ट्रेन इस सब चारी सारी चीज़ें पूरी तरह से बंद करने के अड्मिस्टेशन खलाफ है और चल रही है लेकिन अगर थोड़ा सा और कदम उठा रही जायता तो शायद मुझे लगता है कि जैसे भारत ने किया तो उसका असर भी दिख रहा है अमर ही लाग के करीब इसकी चपेट में आ चुके है छे अजास जादा की मौत हो चुकी है और सबसे खतरनाक बात यह है कि यह जो अपरेल का महीना है खुद ट्रम्प ने भी कहा है कि एक मही तक हो सकता है हम इससे उपर जाए तो एक मही में अभी पूरे करीब 27-28 दिन बाकि को तीस रही दिन है महीने का नहीं अपरेल का और 15 अपरेल तक खुद यह ट्रम्प ने भी कहा है कि क्रोना की जो तबाही होगी वो मिड अपरेल में पीक पर होगी अपने उसके बाद गिरना शुरू होगी तो यह स्टडी भी यह कहती है कि मिड अपरेल तक जाने फिप्टीन अपरेल तक सब स्यादा तबाही होगी शायद सब सादा जाने जाए उसके बाद देखिए फिर चीज़ें शायद धीरे कम हो टंप्रेचर भी थोड़ 9 बिजे किसी और कहानी के साथ मुलाकात होगी और दूसरी कोशिश करूँगा कि अब मैं मंडे से अगले हफते से एक फ़र सा ट्रेंड चेंज करो क्रोना क्या चुकि आप समय से बहुत सारे लोग अपडेट मांगते हो और सारी चीज है तो उसकी वैसे मुझे बताना मेरा फरस भी है पर मैं सोचता हूँ कि एक सेग्मेंट मैं रख दो आप लोग अपने अपने राय दीजेगा जरूर मेल पर कि पांच मिनट का जिसमें मैं पूरे दुनिया देश कि आपको करोना की अपडेट दे दो और पुरानी कहानी के तरफ लौट चलू ताकि इस वक्त में बहुत सारे लोग घर में भी हैं लौकडाउन है और दिन भर 24 घंटे कुरोना कुराना सुने कई बार मुझे भी अजीब सा फील होता है कई बार बड़ा डिप्रेशन सा भी लगता है एक तो अजीब सा महाल है सड़क पे जाईए तो सन्नाटा हर तरफ खामोशी उदासी त तो मुझे लगता है कि थोड़ी सी मैं आप लोगो कुछ रहसे मही कुछ डिफरेंट कहानिया कुरोना की जिन्दगी से हट कर सुनाओं तो शायद आपका वक्त अच्छे से कटे तो अगर आप लोगों को लगता है कि मैं सही हूँ तो मुझे जरूर आप मेल पे अपनी रा जैसा होगा जो आपकी इजाज़त होगी जैसा आप कहेंगे तो आपका हुक्म होगा वही करोगा बट मेल पे आप जरूर अपनी राह दीजेगा तो आज इतना ही कल रात नोवजे मुलाकात होगी और फिर आपकी राय के हिसाब से अगले हथते से तैह होगा कि क्या करना है Thank you.